Hello everyone, welcome back to code step by step. My name is Anil. Angular के इस पार्ट में हम लोग बात करेंगे Angular cli, जिसको हम कहते हैं command line interface, और इसकी कुछ इंपॉर्टेंट Commands के बारे में करेंगे क्या इस video के अंदर। देखो, कुछ प्रैक्टिकल प्रोग्राम का एग्जांपल तो आपको इस video में नहीं मिलने वाला, बट इंटरव्यू के हिसाब से ये video इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हम लोग कुछ Commands रन करके देखेंगे कि आप लोग अगर एक फोल्डर के अंदर कमांड रन करनी है तो किस तरीके से करोगे, एक नॉर्मल कमांड रन करनी है तो किस तरीके से करोगे। इंटरव्यू के हिसाब से इंपॉर्टेंट कैसे है, क्योंकि हम लोग इसके अंदर 10-12 कमांड एटलीस्ट कवर करेंगे। वैसे तो इसकी बहुत सारी कमांड है, आई थिंक मेरे हिसाब से 100 से भी ज़्यादा Commands होंगी, लेकिन 10-12 कमांड वो वाली देखेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और एक बिगनर को भी उनके बारे में पता होना चाहिए। उनमें से कुछ ना कुछ कमांड पूछ ली जाती है कि कंपोनेंट कैसे बनाओगे, मॉड्यूल कैसे बनाओगे, बिल्ड कैसे बनाओगे, किसी फोल्डर के अंदर आप लोग नेस्टेड कंपोनेंट कैसे बनाओगे, मॉड्यूल के अंदर कंपोनेंट कैसे बनाओगे, ऐसी चीज़ें। ठीक है, तो इंटरव्यू के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। और अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Angular CLI होता क्या है, ये मैंने आपको वैसे पहली या दूसरी video में बता, बता दिया होगा कि ये क्यों यूज़ में लेते हैं। ये command लाइन टूल होता है, इसकी हेल्प से हमारी जो एप्लीकेशन होती है ना, उसके अंदर हम लोग कंपोनेंट्स वगैरह जनरेट करते हैं या फिर कोई भी नया फीचर जनरेट करने करते हैं ना, तो उसकी हेल्प से ही करते हैं। इवन जैसे कि हमारी एप्लीकेशन है, इसको रन करना हो, इसका सारा का सारा कोड जनरेट करना हो, इसकी बिल्ड बनानी हो, या फिर जैसे छोटी छोटी चीज़ें जैसे कोई फीचर जनरेट करना हो, चाहे वो मॉड्यूल हो, चाहे वो कंपोनेंट हो, सर्विस हो, इंटरफेस हो, क्लास हो, कॉन्फ़िगरेशन ऐड करनी हो, सारी की सारी चीज़ें command लाइन के थ्रू करते हैं। अब आपके पास एक क्वेश्चन हो सकता है कि क्या अच्छा अगर मैं command लाइन यूज़ नहीं करूंगा तो क्या मैं ये चीज़ जनरेट नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उसमें प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि अगर आप लेट्स एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके चलते हैं, आपको एक कंपोनेंट बनाना है, कंपोनेंट के अंदर एटलीस्ट ये चार फाइल्स होती हैं, ये वाली देखो, ठीक है। अब मैं इन चारों फाइल को बनाने बैठूंगा और थोड़ा बहुत कोड करूंगा तो इसमें कितना टाइम लग जाएगा? काफ़ी टाइम लग जाएगा, ठीक है। एटलीस्ट दस मिनट तो मान ही लो आप, कम से कम दस मिनट मान लो अगर आप एक्सपर्ट भी हो तो। लेकिन अगर आप लोग command लाइन यूज़ कर रहे हो तो इसको with in ten to twenty second बना सकते हो, ठीक है। सो ये इसकी पावर होती है command लाइन की। मुश्किल तो बिल्कुल भी है नहीं, हम लोगों ने कमांड बेसिकली यूज़ कर ही रहे हैं। अगर हम लोग यहाँ पे एन जी सर्व चलाते हैं, एन जी न्यू और अपना प्रोजेक्ट नेम करते हैं, वो भी तो कमांड ही है, ठीक है। सो, सबसे पहले इसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर जाते हैं और थोड़ा सा इसको खंगालते हैं कि क्या इसके अंदर होता है। Angular CLI जो पहला लिंक मिलेगा ना आपको, यहाँ पे लिखा हुआ है ओवरव्यू, तो यहाँ पे आपको रेफरेंस ओवरव्यू वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इसने सबसे पहली कमांड तो ये बता दी कि आपको Angular CLI install कैसे करना है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। ये आप कमांड चला लेना, माइनस जी का मतलब होता है ग्लोबल, जिससे कि आपकी Angular CLI पूरे पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगी। फिर किसी भी डायरेक्टर किसी भी फोल्डर के अंदर जाके आप लोग अपने Angular का प्रोजेक्ट इंस्टॉल कर सकते हो। बाद में कुछ हेल्प के लिए ये थोड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पे ना आ, क्या करता हूँ, यहीं पे चलाऊंगा सारी की सारी कमांड। इस टर्मिनल को ना थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पे कमांड चले और यहाँ पे इसका अगर आउटपुट कुछ होगा तो वो दिख भी जाएगा। हर कमांड का आउटपुट हो ये कोई ज़रूरी नहीं है आ, हमारे प्रोजेक्ट के अंदर, वैसे तो आउटपुट होता ही है। जैसे कि एन जी हेल्प करता हूँ मैं, ठीक है।
ये कमांड क्या करती है, आपकी सारी की सारी बेसिक कमांड दे देती है जो कि आपको प्रोजेक्ट में जरूरत जिनकी पड़ सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ऐड दे दिया कि आपको एक्सटर्नल लाइब्रेरीज वगैरह ऐड करनी है, एनालिटिक्स के लिए दे दी, बिल्ड की जब आपको प्रोजेक्ट की बिल्ड बनानी होती है, जब डिप्लॉय करना होता है, कुछ कॉन्फ़िगरेशन में चेंज करना है, डॉक्यूमेंटेशन ओपन करने हैं, टेस्टिंग करनी है, चाहे वो सर्व हो जो हम बेसिकली यूज़ करते हैं, चाहे वो न्यू हो या फिर टेस्ट करना हो या फिर वर्जन चेक करना हो, सारी की सारी कमांड इन्होंने यहाँ पे बता दी कि भैया ये मेजर Commands हैं, ठीक है। यहाँ से हमें पता चल सकता है एक तो, और जो यहाँ पे Commands है ना, यहाँ पे इन्होंने बता भी रखी हैं। अगर आप थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करोगे ना, यहाँ पे देखो तो उन्होंने command overview, add, analytics, build, config, जहाँ जो जो ये Commands थी ना सारी की सारी इन्होंने यहाँ पे ही बता रखी हैं, ठीक है। तो क्या हमें ये सारी की सारी Commands याद करनी है? नहीं, देखो इसकी कोई जरूरत नहीं है। अगर मैं ऑनेस्टली बताऊँ ना तो मुझे इनमें से आधी कमांड भी याद नहीं है, ठीक है, क्योंकि ऐसा थोड़ी कि हम Commands रोज ही चलाते हैं। अब एक बार कमांड चला दी, हो सकता है भाई तीन चार दिन तक कमांड चलाने की जरूरत ना, जरूरत ही ना पड़े, पॉसिबल है। ओके, सो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, क्या इंटरव्यूज में पूछा जा सकता है? सबसे पहले उसके लिए मैं आपको लेके जाऊंगा इसके जनरेट वाले मेन्यू के ऊपर। ये देखिए एनजी जनरेट, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये आपको बताता है कि आप लोग क्या-क्या चीज़ें जनरेट कर सकते हो। इतनी सारी चीज़ें, ऐप शेल, एप्लीकेशन क्लास, आपने सुना भी नहीं होगा शायद इसका ऐप शेल का नाम कभी, हो सकता है सुना हो, हो सकता है ना भी सुना हो। Enum, guard, interceptor, interface, library, module, pipe, resolver, बड़ी सारी चीज़ें। सारी चीज़ें याद करने की जरूरत है फिर से नहीं, कुछ चीज़ें याद कर लो, जैसे कि कंपोनेंट कैसे जनरेट करते हैं, क्लास कैसे जनरेट करते हैं, और उसके बाद मॉड्यूल कैसे जनरेट करते हैं, ठीक है, इंटरफेस कैसे जनरेट करते हैं। ये चीज़ें थोड़ी सी इंटर, इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। आपसे ये पूछ लिया जा सकता है कि यार कंपोनेंट कैसे बनाओगे, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग, हम लोग एक कमांड चला के देख लेते हैं। इसको क्लीन करेंगे हम लोग और यहाँ पे लिख देंगे एनजी जनरेट कंपोनेंट और कंपोनेंट का नाम। लेट से मेरे कंपोनेंट का नाम मैं रख रहा हूँ, यहाँ पे रख रहा हूँ लॉगिन। अब मैं जैसे ही कमांड चलाऊंगा ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपको यहाँ पे इसका आउटपुट दिख जाएगा। अब ये कहाँ जनरेट करेगा, आपको ध्यान रखना है जितना भी आपका कोड होगा ना एसआरसी वाले फोल्डर के अंदर ही मिलेगा। इसको रिफ्रेश करो यहाँ से और यहाँ पे देखो, अब जैसे आपका ऐप वाला था ना, ऐप कंपोनेंट है, इसके अंदर आपका बन गया है लॉगिन वाला एक और कंपोनेंट। अच्छा, ये ऐप के अंदर क्यों बना? बाय डिफॉल्ट जो आपका ऐप कंपोनेंट होता है ना, ये आप इस तरीके से कह सकते हो रूट कंपोनेंट होता है, बिकॉज ये मॉड्यूल भी होता है, सारी की सारी फाइल्स आपकी इसके अंदर ही बनती हैं बाय डिफॉल्ट। सो इसमें कुछ डरने की बात नहीं कि इसके अंदर क्यों बना, हम कैसे यूज़ करेंगे, ये सिंपल होता है। अब कंपोनेंट को यूज़ कैसे करना है यार, ये तो मैं देखो एक वीडियो में बताऊंगा ना तो काफ़ी लेंथी हो जाएगा, इसके लिए हम लोग सेपरेट वीडियो बनाएंगे कंपोनेंट मॉड्यूल के लिए। अब लोग बस ये देखते रहो कि कैसे जनरेट करते हैं। अच्छा, आपको पता है इसको जनरेट करने का एक शॉर्ट फॉर्म भी होती है, जैसे कि N G, G for generate, C for component and component name.
मैं यहाँ पे मेरे कंपोनेंट का नाम रखता हूँ अब रजिस्टर। तो अब क्या होगा, यहाँ पे मेरा एक और कंपोनेंट बन गया, आ, बना नहीं है मतलब जस्ट विद इन अ मोमेंट बन जाएगा। यहाँ पे बन गया रजिस्टर। इन दोनों के अंदर भी आप लोग देखोगे चार ही फाइल बनती हैं, चाहे वो लॉगिन वाला कंपोनेंट हो चाहे रजिस्टर वाला। सीएसएस स्टाइल के लिए एचटीएमएल, उसका एचटीएमएल डिस्प्ले करने के लिए, स्पेक टेस्टिंग के लिए, टीएस हमारा लॉजिकल पार्ट के लिए, ठीक है। सेम चीज आपकी यहाँ पे भी बनेगी। हर एक कंपोनेंट में चार फाइल्स हमारी बनती ही बनती हैं। एक इनलाइन कंपोनेंट भी होता है, उसके अंदर सिंगल फाइल बनती है, बट वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वो हम लोग बाद में बात करेंगे, ठीक है। अब इनको मैं क्लियर करता हूँ। जो क्लियर कमांड है ना, ये विजुअल स्टूडियो के अंदर चलती है, हमारी इस वाले टर्मिनल के ऊपर नहीं चलती है, या फिर ये चलेगी उबंटू और मैक के अंदर, ठीक है। ओके, सो हमने ये चीज़ सीख ली। अब हम लोग एक मॉड्यूल कैसे बना सकते हैं, एनजी जनरेट कर लो या फिर जी कर लो स्मॉल फॉर्म के अंदर, एम फॉर मॉड्यूल और हमारे मॉड्यूल का नाम लेट से मैं रखता हूँ यहाँ पे यूजर ऑथ। मॉड्यूल और कंपोनेंट में कभी कंफ्यूज मत होना, बड़ा सिंपल सा ध्यान रखो। मॉड्यूल एक कॉम्प्लेक्स और बड़ी फंक्शनैलिटी होती है, कंपोनेंट एक छोटी चीज होती है। अब यूजर ऑथ में क्या क्या चीजें आ सकती हैं, देखो लॉगिन आ सकता है, रजिस्टर आ सकता है, change password, update password, forget password, आपको कुछ प्रोफाइल का कुछ इमेज वगैरह चेंज करनी है, ये सारी चीजें, ईमेल वेरिफिकेशन, ये सारी की सारी चीजें आ सकती हैं। तो अब मान लो कि मेरे पास एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन है, उसके अंदर मैं एक मॉड्यूल बनाना चाहता हूँ यूजर के नाम से, तो सारे के सारे जो कंपोनेंट्स है ना इसके अंदर आ जाएंगे। कोई छोटा है तो आप नॉर्मली कोई छोटा प्रोजेक्ट हो तो ऐसे बाहर भी रख सकते हो, लॉगिन और रजिस्ट्रेशन कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो जैसे ही मैं ये ओपन करता हूँ ना, इसके अंदर आपको एक ही फाइल मिलेगी। बोलोगे बस एक ही फाइल, इस फाइल से क्या मॉड्यूल, आप तो बोल रहे थे मॉड्यूल बहुत बड़ा होता है। हाँ हाँ मॉड्यूल बड़ा ही होता है, बट इसके अंदर कंपोनेंट्स होते हैं। अब अच्छा इसके अंदर कंपोनेंट्स कैसे बनाएंगे, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एन जी यही वाली, अच्छा मैं स्टार्टिंग से लिख देता हूँ, N G generate C for component, उसके बाद में यूजर ऑथ स्लैश, इसके अंदर आपसे कुछ भी आपको और बनाने हो, जैसे कि मुझे करना है साइन इन, तो यहाँ पे साइन इन नाम से मैं एक कंपोनेंट बना दूंगा इस तरीके से, ठीक है। अब ये जो साइन इन कंपोनेंट बनेगा ना, ये यूजर वाले ऑथ के अंदर बनेगा। ये इंटरव्यूज में पूछ ले जाते हैं कि एक मॉड्यूल के अंदर आप लोग कंपोनेंट कैसे बनाओगे। तो अब देखो यहाँ पे यूजर ऑथ है, इसके अंदर ये कंपोनेंट बन गया, इसके अंदर एक और दूसरा ही बन सकता है, जैसे साइन इन बन गया, एक साइन अप भी बन सकता है, ठीक है। अभी इसका पार्ट बन जाएंगे इस मॉड्यूल का, तो इसलिए मॉड्यूल काफी बड़े होते हैं क्योंकि उनके अंदर मल्टीपल कंपोनेंट्स भी आ सकते हैं, ठीक है। और क्या क्या चीज़ जरूरी है और क्या क्या चीज़ जनरेट करके देख सकते हैं। सिंपल है, देखो अगर आपको कोई क्लास जनरेट करनी है, ठीक है, अब क्लास वैसे आप बना सकते हो, कौन सी बड़ी बात थोड़ी है क्लास बनाने के अंदर, इजीली बना सकते हो आप, बट फिर भी यहाँ पे भी ऑप्शन है एनजी जनरेट और क्लास, आपकी क्लास का नाम, लेट से मैं मेरी क्लास का नाम लिखता हूँ डमी, ठीक है, डमी मैंने रखा, मैं एंटर करूंगा और अब जो ये क्लास बनेगी ना, ये कहाँ बनेगी आपकी, यहाँ नहीं बनेगी यूज़र ओथ वाले के अंदर। ये तो हमने अलग से अगर उसके अंदर बनानी है ना आपको तो पहले फोल्डर का नाम देना पड़ेगा। अगर फोल्डर का नाम नहीं देते तो यहाँ बनाती है यहाँ पे। इसके साथ में दो फाइल जनरेट होती हैं। यहाँ पे देखो, मैं इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ। एक तो यहाँ पे हमारी क्लास क्लास हो गई, ये एक स्पेक हो गई, ये इसके टेस्टिंग के काम में आती है। टेस्टिंग क्या होती है, देखो हर एक क्लास, हर एक फंक्शन कंपोनेंट की हम लोग कमांड लाइन से भी टेस्टिंग करते हैं, जिससे कि हमारी एरर्स वगैरह जल्दी पकड़े जाएं। अभी क्या होता है ना कि एक बड़ा सा प्रोजेक्ट है, उसके अंदर आपने कुछ काम करा तीन चार बंदों ने और उसको डिप्लॉय करना है सर्वर के ऊपर, तो आप क्या करोगे, सारी की सारी फंक्शनैलिटी टेस्ट तो कर नहीं सकते हो, क्योंकि हो सकता है कहीं से भी कुछ भी ब्रेक हुआ और फंक्शनैलिटी टेस्ट करने बैठे तो सारी की सारी फंक्शनैलिटी टेस्ट करने में दो दिन लग गए, तो वो तो फिजिबल वे है नहीं। तो हम लोग क्या करते हैं, हमारे फंक्शंस बना के रख लेते हैं टेस्टिंग के लिए और उनको रन करते हैं, पाँच मिनट में रन हो जाते हैं। कुछ प्रॉब्लम होती है, एरर वगैरह होता है ना, तो कमांड लाइन टूल ही बता देता है कि भैया यहाँ पे एरर है, आपने ये वाला कोड चेंज करा है। तो इसलिए ये टेस्टिंग करते हैं। बिगनर के लिए इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है, मैं आप साफ बोलता हूँ, बिगनर के लिए टेस्टिंग की जरूरत नहीं है। आपको एडवांस या फिर इंटरमीडिएट लेवल की नॉलेज लेनी है ना तो आप कर सकते हो। तो इस तरीके से हमारी क्लास जनरेट होगी। इस सेम तरीके से आप लोग इंटरफेस वगैरह जनरेट करने हैं वो भी कर सकते हो। मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ कमांड लाइन को ना, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होच पोच हो जाएगी नहीं तो। यहाँ पे लिख देता हूँ N G G for generate interface और यहाँ पे कर देता हूँ डमी इंटरफेस, ठीक है, जो भी आपको ठीक लगे वो बेसिकली आप बना सकते हो। तो इस तरीके से ये आपका एक इंटरफेस भी बना देगा और सेम तरीके से बहुत सारी चीज़ें और भी बना सकते हो जो यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है। इंटरफेस क्या होता है, क्लासेस क्या होते हैं, क्लासेस तो आपको पता होगा, इंटरफेस वगैरह क्या होते हैं, इनके ऊपर सेपरेट वीडियो मिल जाएंगे आपको, धीरे धीरे सब्र रखना थोड़ा सा। एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, आपसे ये पूछा जा सकता है कि बिल्ड कैसे बनती है Angular की, कहाँ बनती है Angular की बिल्ड, कैसे बनाओगे। तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे, एनजी बिल्ड ये वाली कमांड चला दो। ये कमांड थोड़ा सा टाइम लेगी चलने में। यहाँ पे एक फोल्डर बनाएगी डिस्ट बिल्ड करके, उसके अंदर आपकी बिल्ड मिलेगी, वो आपको उठा के सर्वर पे रखनी होती है और उसके बाद में आपकी एप्लीकेशन सर्वर पे रन होती है, ठीक है। अब डिप्लॉय कैसे करते हैं, सर्वर पे कैसे रखते हैं, वो तो मैं इस वीडियो में नहीं बता सकता, जैसा कि हर हर एक चीज़ के लिए बोल रहा हूँ, उसके लिए अलग से वीडियो ही आएंगी, नहीं तो एक ही वीडियो बनेगी पूरी Angular की अगर सब कुछ एक ही वीडियो में बता दूंगा तो, जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा टाइम ले रही है वीडियो, इसको मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ अभी के लिए। सो, यहाँ आपकी बिल्ड रेडी हो गई है, देखो डिस्ट वाला फोल्डर बना है, इसके अंदर आपका ब्लॉग जो आपका प्रोजेक्ट का नाम है वो बन गया। अब यहाँ पे इंडेक्स वाली फाइल है यहाँ पे, और इसमें कुछ देखो यहाँ पे ना कुछ एस आर सी वगैरह ऐड है, एक ये वाली बिल्ड ऐड हो गई हमारी, और ये स्टाइल वगैरह ऐड हो गया। तो ये बेसिकली दो ही होते हैं, एक पॉलीफिल भी होती है, ये तीनों चीज़ें होती हैं। और बाकी ये वाली तीनों की तीनों फाइल होती हैं, जनरेट हो जाती हैं, और एक ये चौथी एस आर सी हो गई। सो, उसके बाद में इस इन सारे सबको उठा के हम लोग सर्वर पे रखते हैं और हमारा प्रोजेक्ट रन होता है वहाँ पे। बिकॉज यहाँ पे बड़ी सारी फाइल्स हैं, इन सबको मिनीफाइड करके जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं उनको रिमूव करके Angular की जो बिल्ड कमांड होती है ना, बस छोटा सा आपका एप्लीकेशन बनाते हैं। यहाँ पे कोड देखने की कोशिश करोगे ना तो ऐसा कोड मिलेगा, समझ ही नहीं आएगा आपको कि ये क्या है, ठीक है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट Commands थी। पूछ लिया जाता है कि बिल्ड वगैरह कहाँ पे यूज़ होती है, तो बता सकते हो कि भैया जब लाइव करनी होती है हमें हमारी वेबसाइट, तो उस टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, हमारे एक मिनीफाइड फाइल्स बना लेते हैं हमारे प्रोजेक्ट की, जिसको हम लोग बिल्ड करते हैं और उसको डिप्लॉय कर देते हैं, ठीक है। और इसमें से कुछ और चीज़ें हैं, देखो डिप्लॉय करने के लिए आपकी यहाँ पे कमांड भी है, कॉन्फ़िगरेशन चेंज करने के लिए एनजी बिल्ड के अंदर, इसके अंदर और ऑप्शंस भी मिल जाएंगे, हेल्प के लिए, ये लिंटिंग के लिए हो गया, ये न्यू फाइल जनरेट करने के लिए, ये सर्व करने के लिए, टेस्ट के लिए, अपडेट के लिए, वर्जन के लिए, ये इतनी सारी Commands होती हैं। बट सारी की सारी देखो एक्चुअली कोई यूज़ करता नहीं है, बट ठीक है, दो चार Commands के बारे में पता होना चाहिए। एक बार ओवरव्यू देख लेना यहाँ पे, जो जो आपको लगे, जहाँ पे जाओगे तो इनके लिए भी ऑप्शन दिए हुए हैं, लिंक दिए हुए हैं कि किस किस के अंदर क्या क्या ऑप्शन हैं, ठीक है। सो ये होता है बेसिकली। हाँ, कभी इंटरव्यू देने जाओ ना तो इसको एक बार पढ़ लेना टॉपिक को अच्छे से। अभी चाहे मत पढ़ो क्योंकि Commands याद नहीं रहती हैं, बट जब इंटरव्यू देने जाओगे तो इसको पढ़ के जाना। सो थैंक यू, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Bye bye, take care, God bless you.